जय हिंद दोस्तों, आपके लिए एक और गवर्नमेंट जॉब लेके आ चुका हूँ जो डायरेक्ट निकल के आ रही है। Post graduate institute of medical education research Chandigarh की ओर से, चंडीगढ़ पीजीआई की ओर से नई वैकेंसी का नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। इसमें tenth class pass, plus two pass, graduation pass सभी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। इस वीडियो में हम डिटेल वाइज बात करेंगे, जैसे कि इसके कब से ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हो रहे हैं, कब लास्ट डेट रखी गई है, एज क्या रखेगी, कितनी आपको सैलरी दी जाएगी, ए टू जेड जानकारी से बात करेंगे, डिटेल वाइज बात करेंगे। सिर्फ आपसे रिक्वेस्ट, आप वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहें और अगर आप चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लेना। फ्यूचर में ऐसी कोई भी अपडेट पाने के लिए आप मेरे साथ टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप पे भी जुड़ सकते हो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ से आप टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर आपको हर गवर्नमेंट जॉब की जानकारी की अपडेट दी जाती है, इसलिए आप टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। देख सकते हैं आज की डेट का नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। यहाँ पर बात कर लेते हैं, जैसे कि आपकी ग्रुप ए, बी और सी तीनों तरह की इसमें पोस्ट दी गई। टोटल वैकेंसी की बात करें 223 वैकेंसी दी गई। पीजीआई आपकी संगरूर पंजाब में आपकी पीजीआई चंडीगढ़ में आपकी वैकेंसियाँ रहेंगी। ऑनलाइन फॉर्म की बात करें तो एक नवंबर से ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हो रही है। अट्ठाईस नवंबर 2022 लास्ट डेट रखी गई है। ऑनलाइन तरीके से आपने अप्लाई करना है इसके लिए। उसके बाद एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें, S C S T category के लिए आठ सौ रुपये फीस है। General category, O B C, E W S category के पंद्रह सौ रुपये फीस रखी गई इसमें। उसके बाद बात कर लेते हैं जैसे कि इसमें किस किस तरह की वैकेंसी दी गई है। जैसे कि संगरूर और पंजाब में जो वैकेंसी रहेंगी पीजीआई में, ये आपकी मेडिकल ऑफिसर की वैकेंसी है, असिस्टेंट एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर की वैकेंसी, नर्सिंग ऑफिसर ऑफिसर की वैकेंसी है, स्टोर कीपर की वैकेंसी है, जूनियर लैब टेक्नीशियन की वैकेंसी है, जूनियर टेक्नीशियन एक्सरे की वैकेंसी है, जूनियर स्पीच की वैकेंसी है। उसके बाद मेडिकल रिकॉर्ड टेक्नीशियन की वैकेंसी है और जो आपकी असिस्टेंट ग्रेड टू की vacancy, laboratory attendant grade two की वैकेंसी है। अनेक प्रकार की वैकेंसी दी गई। दो टोटल वैकेंसी दो सौ तेईस वैकेंसी दी गई इसमें। अब बात कर लेते हैं जैसे कि पीजीआई में जो आपकी वैकेंसी है, चंडीगढ़ में जो वैकेंसी रहेंगी, ये आपकी जूनियर एडमिनिस्ट्रेटिव एलडीसी की पोस्ट है। टोटल तेईस वैकेंसी दी गई। यहाँ पर यूआर कैटेगरी की सोलह वैकेंसी, एससी कैटेगरी की नौ वैकेंसी, एसटी कैटेगरी एक, ओबीसी छः, एस ई डब्ल्यू एस एक कैटेगरी की एक वैकेंसी दी गई है। क्वालिफिकेशन की बात करें, मेडिकल ऑफिसर की बात कर लेते हैं, लेवल टेन की सैलरी मिलेगी आपको, छप्पन हज़ार सौ से लाख एक लाख सत्तर हज़ार तक आपको सैलरी मिलेगी। एज की बात करें, एज अठारह से तीस साल इसमें एज रखी गई। क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसमें अपने जो क्वालिफिकेशन है वो बात कर लेते हैं। इसके लिए जो क्वालिफिकेशन आपने आगे बात करेंगे, इसके लिए क्या क्वालिफिकेशन रखी गई है। जैसे कि एडमिट असिस्टेंट एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर के लिए लेवल सेवन की आपको सैलरी मिलेगी, अठारह से चालीस साल इसमें एज रखी गई है। क्वालिफिकेशन आपने डिग्री पास कर रखी हो, प्लस में पाँच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, तभी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। नर्सिंग ऑफिसर की बात करें तो लेवल सेवन की सैलरी मिलेगी आपको, अठारह से पैंतीस साल एज रखी गई है। बीएससी आपने इसके लिए कर रखी है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं।
स्टोर कीपर की बात करें, स्टोर कीपर के लिए लेवल सिक्स की सैलरी मिलेगी, अठारह से तीस साल एज रखी गई है। इसके लिए आपने बैचलर डिग्री कर रखी हो मैथ इकोनॉमिक्स के साथ तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद बात कर लेते हैं जूनियर लैब टेक्नीशियन की, लेवल सिक्स की सैलरी मिलेगी, अठारह से तीस साल एज है। इसके लिए आपने बीएससी कर रखी हो मेडिकल लैब टेक्नीशियन टेक्नोलॉजी के साथ तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। जूनियर टेक्नीशियन की एक्सरे की वैकेंसी है, लेवल सिक्स की सैलरी मिलेगी आपको, अठारह से तीस साल एज रखी गई। इसके लिए भी आपने बीएससी कर रखी हो इनके साथ तो भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद जूनियर स्पीच की बात करें तो लेवल सिक्स की सैलरी मिलेगी आपको, अठारह से तीस साल एज रखी गई। इसके लिए भी आपने बीएससी कर रखी हो, प्लस में एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए आपके पास। उसके बाद मेडिकल टेक्नीशियन की बात करें, मेडिकल रिकॉर्ड टेक्नीशियन की लेवल फोर की सैलरी मिलेगी, अठारह से तीस साल एज रखी गई। इसके लिए आपने प्लस टू पास कर रखी हो और छः मंथ का आपके पास कोर्स होना चाहिए, इसके सर्टिफिकेट होना चाहिए। उसके बाद आगे बात कर लेते हैं एलडीसी की पोस्ट की बात करें, लेवल टू की सैलरी मिलेगी आपको उन्नीस हज़ार नौ सौ से तिरसठ हज़ार दो सौ तक आपको सैलरी मिलेगी, अठारह से तीस साल एज रखी गई। इसके लिए आपने प्लस टू पास कर रखी है, सिंपल प्लस टू पास कर रखी हो। इसमें टाइपिंग स्पीड होगी आपकी इंग्लिश में पैंतीस पर मिनट और हिंदी में तीस पर मिनट आपकी इसमें टाइपिंग स्पीड रखी गई है। देखिए इसके लिए आपने सिंपल प्लस टू पास कर रखी है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अच्छी वैकेंसी दी गई है, एलडीसी की पोस्ट है। उसके बाद असिस्टेंट ग्रेड टू की बात करें, लेवल टू की सैलरी मिलेगी आपको, अठारह से तीस साल एज रखेगी। इसके लिए आपने टेंथ क्लास पास कर रखी हो, प्लस में साइंस के साथ ऑपरेशन थिएटर का आपके पास एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, तभी आप इसके लिए सर्टिफिकेट होना चाहिए, तभी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेबोरेटरी अटेंडेंट की वैकेंसी है, ग्रेड टू की वैकेंसी, लेवल टू की सैलरी मिलेगी, अठारह से तीस साल एज रखेगी। इसके लिए आपने टेंथ क्लास पास कर रखी हो साइंस के साथ तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद टेक्नीशियन ग्रेड टू की वैकेंसी, लेवल टू की सैलरी मिलेगी आपको, अठारह से तीस साल एज रखेगी। इसके लिए आपने टेंथ क्लास पास कर रखी हो, प्लस में आईटीआई सर्टिफिकेट होना चाहिए आपके पास और पाँच साल का एक्सपीरियंस इसमें आपसे मांगा गया है। अब बात कर लेते हैं जैसे कि इसमें ये अनेक प्रकार की वैकेंसियाँ दी गई हैं। उसके बाद आगे बात कर लेते हैं, सिर्फ आपसे रिक्वेस्ट आप वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहें। देखिए इसमें एस सी एस टी को पाँच साल का और ओबीसी को तीन साल का प्रॉपर एज नेक्स्ट में आपको दिया जाएगा। उसके बाद आगे बात करते हैं जैसे कि इसके लिए और क्या अपडेट दी गई है और बात कर लेते हैं। जैसे कि एग्जामिनेशन फ़ीस की बात कर चुके हैं, उसके बाद सिलेबस के बारे में बात कर लेते हैं।
देखिए उसके बाद सिलेबस की बात करते हैं, जैसे कि एग्ज़ाम सिलेबस क्या दिया गया है। देखिए एग्ज़ाम सिलेबस के बारे में बात कर लेते हैं, जैसे कि कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम होगा, ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा इसके लिए। देखिए जैसे कि ग्रुप ए की पोस्ट है जो, इसमें आपसे पिचासी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, पिचासी मिनट टाइम दिया जाएगा, पिचासी नंबर का होगा, पंद्रह नंबर का इसमें आपसे इंटरव्यू लिया जाएगा, टोटल सौ मार्क्स का ही रहेगा। अगर आप बी और सी पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं तो सौ क्वेश्चन होंगे और सौ नंबर का एग्जाम होगा, सौ मिनट का टाइम दिया जाएगा आपको, टोटल सौ क्वेश्चन होंगे, सौ नंबर का एग्जाम होगा। और इसमें आपसे इसमें जो आपकी रहेगी जीरो पॉइंट पच्चीस की नेगेटिव मार्किंग और रखी गई है, क्वेश्चन एक नंबर का रहेगा।
देखिए, जैसे एग्ज़ाम में आप शॉर्ट लिस्ट होते हैं उसके बाद आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। इसमें जिस पोस्ट के लिए टाइपिंग होगा उसके लिए टाइपिंग होगा और जिस पोस्ट के लिए आपका इंटरव्यू होगा उसके लिए इंटरव्यू होगा आपका। उसके बाद आगे बात कर लेते हैं जैसे कि इसमें और क्या अपडेट दी गई है। ये आपका टाइपिंग टेस्ट रहेगा, एलडीसी की पोस्ट का टाइपिंग टेस्ट रहेगा सिर्फ इसमें। और जो आपकी ग्रुप ए की पोस्ट है उनमें आपका इंटरव्यू रहेगा, पंद्रह नंबर का इंटरव्यू रहेगा। फाइनल रिजल्ट आएगा जो आपका वो कंप्यूटर बेस्ड के कंप्यूटर बेस्ड जो एग्ज़ाम होगा उसी के बेस पर आपका फाइनल रिजल्ट आएगा। इसमें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी इसमें आपकी, और यहाँ पर जो आपकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी और एग्ज़ाम सेंटर आपको बात कर लेते हैं कि जो एग्ज़ाम सेंटर रहेंगी ये एग्ज़ाम सेंटर रहेंगे। जैसे देखिए, जैसे कि अम्बाड़ा, अमृतसर, बेंगलुरु, भोपाल, भुवनेश्वर, चंडीगढ़, देहरादून, दिल्ली एनसीआर, अनेक प्रकार के एग्ज़ाम सेंटर दिए गए। टोटल पंद्रह एग्ज़ाम सेंटर दिए गए हैं जहाँ पर आप एग्ज़ाम दे सकते हैं। ये आपका सिलेबस रहेगा जो आपसे पूछे जाएंगे क्वेश्चन। प्लस टू लेवल पर आपका क्वेश्चन पेपर रहेगा अगर आप प्लस टू अप्लाई कर रहे हैं तो। ये आपके लिए अपडेट थी। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगेगी। अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर देना। किसी को डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। आज इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं इस नेक्स्ट वीडियो में।
पौने चार।